वेलकम टू मंजरी फूड फूड फैशन आज यो रिस्पी मैं आपके साथ शेर करने जा रही हूं वो है बैंगन का भड़ता या ब्रिंजॉल भड़ता सबसे पहले मैंने दो बड़े बैंगन लेकर उनको अच्छी तरह धोकर उनके उपर ओल लगा के मैंने उनको अच्छी बड़े प्यास हरा धनिया जिंजर कार्लिक, हरी मिर्ची, टमाटर इन सब को मैंने धोकर अच्छी तरह से काट लिया था मैंने जो है जो भड़ता है इसको आप प्रांठे के साथ खा सकते हैं रोटी के साथ खा सकते हैं मैंने प्रिंजॉल को अच्छी तरह से काट के उसको साफ कर लिया और उसके अंदर सारे बीच निकाल दिये मैंने एक तरफ कड़ाई ली उसके अंदर मैंने ओयल टाला उसके अंदर जीरा टाल दिया एक पर मेरा जीरा जब थोड़ा सा रोस्ट हो गया तो उसके अंदर जो मैंने प्यास काते थे वो मैंने इसमें टाल दिये और म डालिक डाला, जिंजर डाला, हरी मिर्ची डाली और इसको फिर से एक बार से मैंने पका लिया, एक बार जब यह अची राम पक्या तो कुछ जो मैंने पहले से ही त्यार करके रखे थे, जिसमें नमक, मिरच हल्दी, गरमसाला, कसूरी मेथी, जीरा पाउडर, उसको जो है मैंने इसके अंदर मिक्स कर दिया, और इसको एक बार अच्छी तरह से मैंने फ्राइ कर लिया है, एक बार अच्छी तरह फ्राइ होने के पात, इसके अंदर जो है मैंने टमाटर डाल दिये, इसमें मैंने चार बड़े टमाटर का यूज करा है, और मैंने साथ में फ्रोजन माटर भी मैंने एक टोरी डाले है, भरते के अंदर माटर का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, और एक बार मैंने इनको अच्छी तरह रोस आप ट्राइ कीजिए कि जो अगर ब्रिंजल के अंदर कभी बीच होते हैं तो आप उनको निकाल दीजिए और इसके बाद फ्राइ करना बहुत ही ज़रूरी है आप भड़ते को जितना फ्राइ करेंगे इसका टेस्ट उतना ही बढ़ेगा लास्ट में जो है इसके अंदर आप हरा धनिया डाल दीजिए उससे अफकोस टेस्ट अच्छा आता है स्मेल और अच्छी हो जाती है और मैंने इसके उपर जो है अंदर थोड़ा सा देसीगी भी डाला था और मैंने ढखके थोड़ी देर इसको पका लिया और उसके बाद जो इसको आप रोटी, परांठा, रोमाली रोटी, लच्छा परांठा, चावल, पुलाओ किसी के साथ भी आप सर्फ कर सकते हैं बहुती टेस्टी, बहुती ईजी तरीके से मैंने आपको सिखाया है ब्रिंजॉल भरता तो कैस प्लीज इसको ट्राइ कीजेगा और मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, कोई और रस्पी आपको देखने है तो मुझे जरूर बताना, थांक यू सो मच, बबाई